दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel educationmeet में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं journalentryundergst, ठीक है, journal entries under goods and service tax. तो आइए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दूं कि आप हमारे इंस्टाग्राम पेज से या फेसबुक पेज से जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों जीएसटी के अंतर्गत जर्नल एंट्रीज कैसे की जाए इसको हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे, उससे ही दोस्तों आपको ढंग से समझ में आएगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल दोस्तों कुछ ऐसा है कि एक व्यापारी है पंजाब का, ठीक है, जो कि निम्न ट्रांजैक्शन करता है। आपको 10% सी जी एस टी और 10% एस जी एस टी मानते हुए एंट्रियाँ। तो दोस्तों जो हमें इन्फॉर्मेशन दी गई है वो इस प्रकार है कि 3 लाख का माल ए ने दिल्ली से खरीदा, 3 लाख का माल ए ने दिल्ली से खरीदा। दूसरी इन्फॉर्मेशन दोस्तों हमें दी गई है कि 2 लाख रुपए का माल ए ने राजस्थान में बेचा। इसके अलावा दोस्तों 3 लाख रुपए का नगद माल पंजाब में ही बेचा, ठीक है। और दोस्तों 1 लाख रुपए का फर्नीचर भी अपने ऑफिस के लिए खरीदा। आपको जनरल एंट्रीज करनी है सी जी एस टी और एस जी एस टी लगाते हुए। तो आइए दोस्तों अब इसका सोल्यूशन देखते हैं। तो सी जी एस टी और एस जी एस टी की फुल फॉर्म तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पता होगा। सी जी एस टी मतलब सेंट्रल जी एस टी होता है और एस जी एस टी होता है स्टेट का जी एस टी, ठीक है। और दोस्तों जब एक राज्य का व्यापारी दूसरे राज्य से माल खरीदता है तो उस पर क्या होता है, आई जी एस टी लगता है, मतलब इंटीग्रेटेड जी एस टी। ये इन दोनों का ही सम्मिलित रूप है। ये कब लगता है, जब एक राज्य का आदमी दूसरे राज्य से माल खरीदेगा और यदि अपने ही राज्य में खरीद रहा है तो सी जी एस टी और एस जी एस टी लगता है, और दूसरे राज्य से खरीद रहा है तो क्या लगता है, आई जी एस टी, इंटीग्रेटेड जी एस टी, ठीक है। इंटीग्रेटेड का मतलब ही दोस्तों क्या होता है, एकीकृत, मतलब दोनों का मिला हुआ रूप है ये, ठीक है। तो दोस्तों यदि पहले ट्रांजैक्शन को देखा जाए तो इसने दूसरे राज्य से माल खरीदा है, पंजाब का है ये, कहाँ से माल खरीदा है इसने, दिल्ली से माल खरीदा है। तो इसकी एंट्री क्या होगी, पहली चीज तो हमें नॉर्मल एंट्री आनी चाहिए। पहले आप दिल्ली विल्ली भूल जाओ, पहले नॉर्मल एंट्री। क्या एंट्री होनी चाहिए कि purchase account debit to bank. जैसे मान लो हम जीएसटी वगैरह नहीं लगा रहे हैं तो नॉर्मल एंट्री सीखो पहले तो। तो क्या एंट्री होगी दोस्तों, purchase account debit to bank, ये हम नॉर्मल एंट्री करते हैं। अब लेकिन यहाँ पर क्योंकि जीएसटी लगा हुआ है इसलिए जो माल है उसकी कीमत बढ़ जाएगी। अब उसकी एंट्री दोस्तों क्या होगी, परचेज अकाउंट डेबिट, ये तो हो गई। इसके अलावा होगा इनपुट आईजीएसटी अकाउंट डेबिट। क्या, input IGST account debit to bank.
Purchase account debit, input IGST account debit to bank. पहली चीज परचेज में क्या आएगी, परचेज में आएगी माल की वास्तविक कीमत कितना है, तीन लाख रुपए का, तो तीन लाख तो आएगा परचेज अकाउंट डेबिट। क्योंकि दूसरे राज्य से माल खरीद रहा है तो उस पर क्या लगेगा, आईजीएसटी लगेगा। अब लगेगा तो वैल्यू कम होगी या बढ़ेगी, बढ़ेगी, सिंपल सी बात है, मतलब बैंक से पैसा ज़्यादा जाएगा, ठीक है, बराबर बात है। तो माल खरीदने पर जो जीएसटी हमारा लगता है उसे दोस्तों हम बोलते हैं इनपुट जीएसटी, और माल बेचने पर जो हम जीएसटी लगाते हैं वो होता है दोस्तों आउटपुट जीएसटी, ठीक है। आने वाला इनपुट, जाने वाला आउटपुट, ठीक है। तो इस पे जैसे माल आ रहा है हमारे पास, तो इनपुट आईजीएसटी अकाउंट डेबिट कितना आएगा दोस्तों, दस परसेंट प्लस दस परसेंट, मतलब सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों का मिक्स रूप मिला हुआ, मतलब ये बीस परसेंट हो गया। तो तीन लाख का बीस परसेंट कितना हुआ, तीन लाख का बीस परसेंट होगा तीन दूनी छः, मतलब साठ हज़ार रुपये इनपुट आईजीएसटी में आएंगे। टू बैंक में कितना आएगा, तीन लाख का माल था, साठ हज़ार का आईजीएसटी चुकाया, तो तीन लाख साठ हज़ार रुपये इसमें आएगा। ये थी पहली एंट्री, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। कुछ भी समझ नहीं आए कमेंट बॉक्स में लिखो, रटना नहीं है दोस्तों, समझना है। अब दोस्तों यदि बात की जाए दूसरे ट्रांजैक्शन की, तो दूसरा इसका ट्रांजैक्शन था कि दो लाख रुपए का माल राजस्थान में इसने बेचा, दो लाख का माल राजस्थान में इसने बेचा। अब ये बात आपको यहाँ पर समझ में आ जानी चाहिए कि दूसरे राज्य में बेच रहा है तो इस पर आईजीएसटी लगेगा, क्लियर बात है। वहां पर माल खरीदा था तो इनपुट आईजीएसटी था, यहां पर माल बेचा है तो यहां क्या होगा, आउटपुट आईजीएसटी। ये दूसरी बात। तो इसकी एंट्री क्या होगी, पहले नॉर्मल एंट्री की बात करते हैं। नॉर्मल एंट्री हम करते यदि यहाँ पर जीएसटी का नाम नहीं होता, अपन करते सीधा bank account debit to sales दो लाख रुपए। लेकिन यहाँ पर क्योंकि क्या है, हमें आईजीएसटी लगाना है, तो उसकी क्या एंट्री होगी, bank account debit to output IGST account, to output IGST account to sales account. अब सेल्स में तो क्या आएगी, जैसे हमने परचेज में क्या लिखा था, वास्तविक कीमत, तो यहाँ पर सेल्स में वास्तविक कीमत आएगी दो लाख रुपए। जबकि आउटपुट आईजीएसटी में क्या आएगा, जो हमने आईजीएसटी चुकाया है, कितना चुकाया है भैया, ये चुका है दस और दस बीस परसेंट, यानी दो लाख का बीस परसेंट बराबर चालीस हज़ार रुपये। तो ये टोटल कितना बेटा, दो लाख चालीस हज़ार रुपये। बैंक से हमने पेमेंट कितना किया, दो लाख चालीस हज़ार रुपये। तो बैंक अकाउंट में कितना आएगा, दो लाख चालीस हज़ार रुपये। ये था हमारा दूसरा ट्रांजेक्शन और उसकी दूसरी एंट्री, बराबर। अब दोस्तों बात करते हैं हम तीसरे ट्रांजेक्शन की कि तीन लाख रुपए का माल इसने पंजाब में ही बेचा है, नगद माल, ठीक है। अब इसकी क्या एंट्री, पहले नॉर्मल एंट्री, तो नॉर्मल एंट्री में हम सीधा सा करते हैं कैश या फिर bank account debit to sales. लेकिन अब यहाँ पर ये पंजाब का व्यापारी है और पंजाब में ही इसने माल बेचा है, तो क्या लगाएंगे, आईजीएसटी थोड़ी लगाएंगे, अपन क्या लगाएंगे, सीजीएसटी लगाएंगे और एसजीएसटी लगाएंगे, ठीक है। तो क्या एंट्री होने वाली है, हमारे पास क्या आएगा, कैश या फिर bank account debit to sales account, to sales account, to output CGST account, to output SGST account, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आउटपुट क्यों आया? क्योंकि हम माल बेच रहे हैं, तो माल बेचने पर जैसे मैंने बताया था क्या लगता है, आउटपुट। माल खरीदते हैं उस पर इनपुट, जो माल बेच रहे हैं उस पर आउटपुट, ठीक है। तो सेल्स में तो दोस्तों यहाँ पर कितना आएगा, सेल्स यहाँ पर कितने की करी इसने दोस्तों, तीन लाख रुपए की सेल्स करी है, तो तीन लाख तो दोस्तों आएगा सेल्स अकाउंट में। इसके अलावा आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट एसजीएसटी, सीजीएसटी की प-, कितनी परसेंट बताई है मैं, दस परसेंट, दोनों ही दस दस परसेंट है, तो तीन लाख का सीधा सा दस दस परसेंट निकाल लो, तीन लाख का दस परसेंट होगा तीस हज़ार रुपये, तो तीस हज़ार हम लिखेंगे आउटपुट सीजीएसटी में और तीस हज़ार ही दोस्तों हम लिखेंगे आउटपुट एसजीएसटी में। तो तीन लाख ये, तीस तीस हज़ार ये, कितना हो गया, तीन लाख साठ हज़ार रुपये। वो किस में आएगा, कैश या फिर बैंक में आएगा, बैंक अकाउंट डेबिट तीन लाख साठ हज़ार रुपये, टू सेल्स तीन लाख रुपए, टू आउटपुट सीजीएसटी तीस हज़ार, टू आउटपुट एसजीएसटी तीस हज़ार रुपये। ये कंप्लीट हुआ दोस्तों हमारा तीसरा ट्रांजैक्शन। एक लास्ट ट्रांजैक्शन जो बच रहा है हमारा वो है दोस्तों एक लाख रुपए का फर्नीचर ऑफिस के लिए खरीदा, एक लाख का फर्नीचर खरीदा है। अब खरीदने पर हमने दिया होगा, खरीदने पर हमने दिया होगा, ठीक है। तो इसकी क्या एंट्री होगी, furniture account debit, input CGST account debit, input SGST account debit to bank, ठीक है। अब फर्नीचर तो कितने का आया, एक लाख रुपए का, तो फर्नीचर में तो क्या लिखेंगे, एक लाख रुपए। जहां भी माल है, सेल्स है, परचेज, वहां पर उसमें क्या आएगा, उसकी वास्तविक कीमत, ठीक है। अब इनपुट सीजीएसटी और एसजीएसटी में क्या आएगा, वही दस दस परसेंट के हिसाब से एक लाख का दस परसेंट दस हज़ार रुपये, तो दस हज़ार ही इनपुट सीजीएसटी और दस हज़ार ही इनपुट एसजीएसटी में आएगा। बैंक में कितना लिखेंगे, एक लाख बीस हज़ार रुपये टोटल, ठीक है। तो ये हमारा दोस्तों लास्ट ट्रांजैक्शन भी पूरा हुआ। तो दोस्तों ट्रांजैक्शन की एंट्री तो हो गई, लेकिन दोस्तों लास्ट में काम बचता है कि बोले आपने इतना जीएसटी ले लिया, इतना जीएसटी चुका दिया, आप हमें ओवरऑल तो बताओ, कहीं ज़्यादा जीएसटी तो नहीं है आपके पास, ओवरऑल तो बताओ, या फिर आपने ज़्यादा तो नहीं चुका दिया। अगर ज़्यादा चुका दिया तो आपको कुछ मिलेगा, और कम चुकाया तो आपको देना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। मतलब बैलेंस करो, जो आपका आउटपुट है इनपुट है उनका बैलेंस करो, हमें ये वो बताना है, उसकी एंट्री करनी है। तो इसके लिए दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, एक वर्किंग नोट बना सकते हैं, ठीक है। अब वर्किंग नोट बनाते हैं दोस्तों, तीन हमारे पास वो है जीएसटी के, कि आईजीएसटी है, सीजीएसटी है और एसजीएसटी है, ठीक है। आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी।
अब दोस्तों एक बात बताइए, हमने कमाया कितना, मतलब जो हमने सेल्स की उस पर हमारे पास कितना जीएसटी आया। तो हमने दोस्तों सेल्स की है, कौन कौन सी की है? तो दोस्तों हमने राजस्थान में दो लाख रुपए का माल बेचा था, राजस्थान में दो लाख रुपए का माल बेचा था, इससे हमारे पास आईजीएसटी आया था कितने का, चालीस हज़ार रुपये का। तो आईजीएसटी वाली लाइन में अपन क्या लिखेंगे, चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों एक हमने कैश सेल्स की थी, कब, तीन लाख रुपए की, पंजाब में ही सेल की थी, ठीक है। तो तीन लाख का हमने कितना चुकाया, कितना आउटपुट आया था ये सी जी एस टी और एस जी एस टी का, तीस तीस हज़ार रुपये। तो तीस तीस हज़ार हम वहाँ लिखेंगे, सी जी एस टी में लिखेंगे तीस हज़ार रुपये और एस जी एस टी में भी लिखेंगे तीस हज़ार रुपये। मतलब दोस्तों तीस तीस हज़ार तो कहाँ पर आए, सी जी एस टी और एस जी एस टी में, जबकि चालीस हज़ार रुपये कहाँ पर आए, आई जी एस टी में। अब दोस्तों इसमें से हम लेस क्या करेंगे, जो हमारा इनपुट है उसमें से लेस करेंगे, उसको क्या बोलेंगे, input tax credit. Input tax credit वो लेस होगा दोस्तों, क्योंकि हमने दिया भी तो सही, हमने दिया भी तो सही। अब ये दोस्तों Input Tax Credit क्या होता है वो मैं आपको समझा देता हूँ एक उदाहरण के माध्यम से। जैसे मान लो एक दोस्तों बिस्किट का व्यापारी है, उसने बिस्किट के लिए कच्चा माल खरीदा सौ रुपये का और उस पर बीस परसेंट जी एस टी चुकाया, C G S T S G S T जो भी मिलाकर है बीस परसेंट उसने टोटल चुकाया, ठीक है। तो वो माल उसको कितने का पड़ा, एक सौ बीस रुपये का पड़ा। अब उसने माल बनाया और वो फिर लागत वगैरह जोड़ के दो सौ रुपये का उसका बैठ रहा है। अब वो दोस्तों माल बेचेगा तो जीएसटी लगाएगा, किस पर लगाएगा, दो सौ रुपये पर पूरा। तो वही बीस परसेंट के हिसाब से, तो दो सौ का बीस परसेंट कितना होता है, चालीस रुपये। मतलब चालीस रुपये जीएसटी लगाकर वो माल कितने को बेचेगा, कितने में बेचेगा, दो, दो सौ चालीस रुपये में। तो पहले उसने जीएसटी कितना चुकाया था, कितना चुकाया था, बीस रुपये, जबकि उसके पास आया कितना अभी, चालीस रुपये। तो ये जो बीस रुपये वो चुका के आ चुका है वो तो लेस हो जाएंगे, बाकी का बीस रुपये ही अब उसे जीएसटी जमा कराना है। तो दोस्तों ये जो बीस रुपये हमने लेस किए यही है Input Tax Credit. तो अब दोस्तों हमारे वर्किंग नोट को हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो आउटपुट हमारा आईजीएसटी का था कितना, चालीस हज़ार रुपये, सी जी एस टी और एस जी एस टी का था तीस तीस हज़ार रुपये। तो इसमें से Input Tax Credit हम लेस करेंगे तो आईजीएसटी का इनपुट कितना है पहले ये देखते हैं। तो आईजीएसटी का दोस्तों हमारा इनपुट है टोटल साठ हज़ार रुपये, जबकि आउटपुट कितना हुआ है चालीस हज़ार रुपये। मतलब ये चालीस के चालीस तो इसमें से हम आईजीएसटी में से एडजस्ट कर देंगे। अब बाकी का जो बीस हज़ार रुपये बचा है वो किस में से एडजस्ट करें, वो दोस्तों सबसे पहले हम सीजीएसटी में से लेस करेंगे और उसमें से भी यदि कम पड़े तो फिर हम एसजीएसटी से एडजस्ट करेंगे। तो चालीस के चालीस हज़ार कहाँ से एडजस्ट हो गए, आईजीएसटी। तो आईजीएसटी तो हमारा नील हो गया क्योंकि आउटपुट चालीस हज़ार था, हमने इनपुट कर दिया चालीस हज़ार रुपये। इनपुट अभी बीस हज़ार रुपये और बचा है, वो हम किससे एडजस्ट करने वाले, सीजीएसटी से।
अब दोस्तों अगला जो हम लेस करेंगे वो input tax credit C G S T का। अब उसका कितना है, बीस हजार तो कौन सा है, आई जी एस टी का, पहले वो लेस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों इसका खुद का कौन सा है, जो पंजाब से माल खरीदा था इसने दस हज़ार रुपये का, वो लेस करेंगे। तो बीस और दस तीस हज़ार रुपये। इसका आउटपुट कितना था, तीस हज़ार रुपये। इनपुट कितना है, ये भी तीस हज़ार हो गया मिलाकर, तो इसका भी बैलेंस नील हो गया। अब यदि बात करें एस जी एस टी की, तो एस जी एस टी दोस्तों हमने पंजाब वाले माल पर चुकाया कितना, दस हज़ार रुपये। इसके अलावा कुछ भी हमने नहीं चुकाया। तो एस जी एस टी का जो आउटपुट था तीस हज़ार रुपये, उसमें से हम सिंपल से दस हज़ार रुपये लेस कर देंगे, तो इसका बैलेंस कितना बचेगा, बीस हज़ार रुपये। दोस्तों कितना बचेगा, बीस हज़ार रुपये। I G S T nil, C G S T nil, हमें केवल एस जी एस टी का फाइनल पेमेंट करना है, कितना, बीस हज़ार रुपये। अब हमने दोस्तों जो जो भी किया है I G S T, C G S T और एस जी एस टी के साथ, उसकी दोस्तों हमें एंट्री करनी है। जैसे आई जी एस टी का हमने क्या किया, आउटपुट से सीधा इनपुट लेस कर दिया, मतलब एडजस्ट कर दिया, ठीक है। तो उसकी दोस्तों एंट्री होगी output I G S T account debit to to input I G S T account, output I G S T account debit to input I G S T account. कितना, चालीस हज़ार का था, तो चालीस हज़ार का ये हमने कर दिया। तो आई जी एस टी का तो काम खत्म। दूसरा आप सी जी एस टी का लेते हैं, output C G S T account debit to input I G S T to input C G S T. क्योंकि यहाँ पर इनपुट आई जी एस टी क्यों आया, क्योंकि हमने आई जी एस टी का भी बीस हज़ार रुपये यहाँ पर एडजस्ट किया था, इसलिए दोस्तों आया। तो आई जी एस टी का कितना किया एडजस्ट, बीस हज़ार रुपये, जबकि खुद का कितना किया था, दस हज़ार रुपये, तो टोटल कितना, तीस हज़ार रुपये। अब यदि एस जी एस टी की बात करें तो output S G S T account debit to input S G S T, ये तो दस हज़ार रुपये हमने एडजस्ट किया है सिंपल सा, तो दस हज़ार रुपये ये एडजस्ट हो जाएगा। अब हमारा फाइनल पेमेंट मेड करना है, फाइनल पेमेंट करना है, तो उसकी दोस्तों क्या एंट्री होने वाली है। अब बैलेंस कहाँ बचा है, बैलेंस केवल वहाँ बचा है एस जी एस टी में। एस जी एस टी का आउटपुट अभी भी बीस हज़ार रुपये हमारा पड़ा है, तो output S G S T account debit to electronic cash ledger, to electronic cash ledger, कितना बैलेंस था, बीस हज़ार रुपये, तो बीस हज़ार हमने वहाँ ट्रांसफ़र कर दिया और इससे हमारा फाइनल पेमेंट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों जीएसटी के अंतर्गत जनरल एंट्रीज की जाती है। एक बार में समझ में नहीं आया, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, लेकिन समझिए, एक बार समझोगे ढंग से तो समझ आ जाएगा, ठीक है। फिर भी यदि कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो वीडियो यदि दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।